नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंशिका। खबरों की खबर में आपका स्वागत है। अपने काम को आधार बनाकर दिल्ली के विधानसभा चुनाव जीतकर फिर से सत्ता में आने वाले मुख्यमंत्री arvind kejriwal खुद को दिल्ली की जनता का मसीहा बताते हैं। आए दिन टीवी पर इंटरव्यू देते नजर आते हैं कि कैसे वो राजधानी का उद्धार करते हैं, लोगों की मदद करते हैं। न जाने क्या क्या इंतजाम कोरोना के मरीजों के लिए उन्होंने करवाए हैं। जनता के हित में बातें तो ऐसी कर देते हैं जैसे इनसे अच्छा सी एम कोई और है ही नहीं, लेकिन इनकी असलियत कुछ और ही है। arvind kejriwal को दिल्ली की जनता की कोई फिक्र नहीं है, उन्हें तो बस सत्ता की ही चाह है। अब तक kejriwal ने जो कुछ भी झूठ जनता से बोले हैं उन सभी का पर्दाफाश हो गया है। इनके झूठ की तो एक लंबी लिस्ट है, वो मैं आपको आगे बताती हूँ, लेकिन पहले आपको इनकी शर्मनाक हरकत का एक नमूना दिखा देते हैं। ये दो महिलाओं की ट्वीट है। एक ट्वीट sagrika ghosh का है जो कि एक जून का है और दूसरा अमरप्रीत नाम की महिला का है जो कि तीन जून को किया गया है। दोनों ही महिलाओं ने मुख्यमंत्री arvind kejriwal को अपने ट्वीट में टैग किया है। सागरिका अपने ट्वीट में दिल्ली में लॉकडाउन के बाद सलून खुलने पर हमारे चहीते सी एम का धन्यवाद करती हैं, जिसका बड़ी ही नम्रता से जवाब देकर kejriwal लिखते हैं, enjoy your haircut. Sagarika Ghosh Lutyens gang की पत्रकार है। ये बी जे पी विरोधी जर्नलिस्ट राजदीप सरदेसाई की वाइफ हैं। लोकसभा हो या विधानसभा, हर चुनाव में ये अपनी पत्रकारिता के जरिए kejriwal का प्रचार करती हैं और बी जे पी का विरोध करती हैं। मतलब ये कि sagrika ghosh kejriwal की काफी पसंदीदा पत्रकारों में से एक हैं। इसीलिए जब उन्होंने ये बताया कि हेयरकट में समस्या हो रही है तो दिल्ली के बेटे kejriwal ने फौरन दिल्ली में सलून और ब्यूटी पार्लर को खुलवा दिया। लेकिन एक असहाय और बेचारी आम महिला ने kejriwal सरकार से गुहार लगाई तो kejriwal के कान में जूं तक नहीं रेंगी। जरा देखिए अमरप्रीत ने क्या ट्वीट किया। अमरप्रीत लिखती हैं, My dad is having high fever. We need to shift him to hospital. I am standing outside L N J P Delhi and they are not taking him in. He is having corona, high fever and breathing problem. He won't survive without help. Please help. ये ट्वीट ऐसा है जिससे कठोर से कठोर शख्स का कलेजा पसीज जाए। अगर किसी में जरा सी भी इंसानियत बची हो तो फौरन इस अबला की मदद के लिए भागा चला आता। हैरानी की बात तो ये है कि अमरप्रीत के ट्वीट को कई लोगों ने रीट्वीट किया, लेकिन पूरी की पूरी दिल्ली सरकार कुंभकर्ण की नींद में सोती रही।
Amarpreet के ट्वीट पर सीएम साहब का कोई रिप्लाई नहीं आया। वैसे जहां तक हमने देखा है, सीएम साहब हमेशा ही इस बात का दावा करते नजर आते हैं कि वो किसी में फर्क नहीं करते। ये हमेशा यही कहते हैं कि ये आम आदमी की सरकार है। लेकिन इस घटना से यही साबित होता है कि Kejriwal सिर्फ खास लोगों की सुनते हैं। अगर वो दिल्ली के आम लोगों की बात सुनते हैं, उनके दर्द को खत्म करने की कोशिश करते हैं, तो फिर अब इस ट्वीट का उन्होंने कोई रिप्लाई क्यों नहीं किया? ओह, शायद इन मोहतरमा ने Kejriwal जी से मदद की गुहार लगाई थी ना, इसीलिए। अब एक बार समझते हैं अमरप्रीत की पूरी कहानी। दरअसल दिल्ली में रहने वाली अमरप्रीत के पिता कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे, जिसके बाद उन्हें गंगाराम अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। लेकिन तेज बुखार और सांस लेने में दिक्कत के कारण अचानक उनकी तबीयत बिगड़ गई और उन्हें दिल्ली के एल एन जे पी अस्पताल में भर्ती करवाने को कहा गया। लेकिन अस्पताल वालों ने अमरप्रीत के पिता को भर्ती करने से इनकार कर दिया। वो अस्पताल के बाहर अपने पिता को लेकर लाचार खड़ी रही। इसके बाद उसने दिल्ली के मुख्यमंत्री से ट्वीट के जरिए मदद की गुहार लगाई। दिल्ली के M L A Dilip Pandey, C M arvind kejriwal और डिप्टी सी एम मनीष सिसोदिया सभी को उसमें टैग भी किया। यहां तक कि इस महिला ने वो ऑडियो तक शेयर किया जिसमें इसके पिता को गंगाराम अस्पताल से एल एन जे पी अस्पताल शिफ्ट करने की बात सुनकर अस्पताल वालों ने उन्हें भर्ती करने से इनकार कर दिया। ये महिला मदद की गुहार लगाती रही और सरकार चैन की नींद सोती रही। और एक घंटे के बाद फिर एक ट्वीट अमरप्रीत की ओर से किया गया जिसमें लिखा था, he is no more, the government failed us. उसके पिता नहीं रहे। Kejriwal के लिए इससे शर्मनाक बात कोई दूसरी नहीं हो सकती कि एक अबला एक घंटे तक अपने पिता की जिंदगी के लिए मिन्नतें करती रही, मदद के लिए गुहार लगाती रही, डॉक्टर्स और Kejriwal से पिता की जिंदगी की भीख मांगती रही, लेकिन ना तो डॉक्टर आया, ना मदद मिली, ना ही Kejriwal की तरफ से कोई जवाब आया। ये साफ तौर पर कहा जा सकता है कि अमरप्रीत के पिता की मौत का कारण अस्पताल का स्वार्थ, सरकार की लापरवाही और arvind kejriwal के झूठे वादे हैं। हाल ही में दिल्ली सरकार ने एक ऐप लॉन्च की है, coronavirus डैशबोर्ड, जिसमें देखा जाए तो एल एन जे पी अस्पताल में दो हज़ार बेड लगे हैं। इनमें से एक हज़ार एक सौ उनतीस बेड खाली दिखाए जा रहे हैं। एक तरफ तो Kejriwal बताते हैं कि दिल्ली में कोरोना के मरीजों का इलाज किया जा रहा है, लोग ठीक हो रहे हैं, कोरोना से हम जंग जीत लेंगे, लेकिन कैसे झूठ के आधार पर, इस झूठी ऐप के आधार पर या फिर मतलबी सरकार के रहते हम जीत पाएंगे, कोरोना से जंग लड़ पाएंगे? केंद्र सरकार की ओर से लिए गए फैसलों का आपको पालन नहीं करना है और झूठी ऐप लॉन्च करके आप लोगों की जान बचाने के बजाय उनकी जान को जोखिम में डाल रहे हैं।
sagrika ghosh आपको ट्वीट करती हैं तो आप उन्हें धन्यवाद देते हैं। जब अमरप्रीत ने आपसे मदद की गुहार लगाई तो दिल्ली की सरकार को सांप सूंघ गया। arvind kejriwal की इस हरकत के बाद एक बात तो साबित हो गई कि आम आदमी पार्टी की प्राथमिकताएं क्या हैं। और तो और ये सरकार इतनी गिरी हुई है कि इतना कुछ होने के बावजूद एक बार भी अफसोस तक नहीं जताया। arvind kejriwal की इस हरकत पर मैं नहीं बल्कि उन्हीं की जनता सवाल उठा रही है। उनकी इस हरकत पर लोगों ने ट्वीट कर निंदा की है। एक यूजर लिखते हैं, ये दुखद घटना साफ दर्शाती है कि arvind kejriwal सरकार कोविड नाइनटीन की रोकथाम में पूरी तरह से नाकाम हो चुकी है। सरकार द्वारा जारी हेल्पलाइन से किसी भी तरह की मदद जनता को नहीं मिल पा रही है। एक अन्य यूजर लिखते हैं कि ये सच्चाई है arvind kejriwal की। अरे kejriwal, काश जवाब दे दिया होता तो उनके पिता बच जाते। और कितना गिरोगे, जवाब दो, यही दिल्ली मॉडल है क्या? एक अन्य यूजर ने तो kejriwal की सच्चाई सामने रखते हुए लिखा, शर्म करो kejriwal, और कितनी जिंदगियों के साथ अपनी घटिया राजनीति करोगे arvind kejriwal. एक यूजर ने ये तक लिख दिया, this is not just death, this is a murder and Arvind Kejriwal is the murderer. Arvind Kejriwal का चेहरा जनता के सामने आ गया है। असल में kejriwal सिर्फ झूठ और धोखे की ही राजनीति कर रहे हैं। कोरोना जैसी महामारी के बीच जहां पूरी जनता सरकार के सहारे की उम्मीद लगाए बैठी है, वहां arvind kejriwal ने तो दिल्ली की जनता को भगवान भरोसे छोड़ दिया है। arvind kejriwal का असली चेहरा जनता के सामने आ गया है। असल में kejriwal सिर्फ झूठ और धोखे की राजनीति कर रहे हैं। कोरोना जैसी महामारी के बीच जहां पूरी जनता सरकार के सहारे की उम्मीद लगाए बैठी है, वहां arvind kejriwal ने दिल्ली की जनता को भगवान भरोसे छोड़ दिया है। kejriwal को अपनी इस हरकत पर शर्म आनी चाहिए कि एक तरफ कोई महिला आपको शुक्रिया कर रही है, आप उसका रिप्लाई कर रहे हैं, और दूसरी तरफ एक लाचार महिला अपने पिता की जिंदगी के लिए आपसे मदद की गुहार लगा रही है, लेकिन आप पर उसका कोई असर तक नहीं हुआ। आपने दिल्ली के बॉर्डर सील किए जिससे दूसरे राज्य के कोरोना मरीज दिल्ली इलाज कराने ना आ सके, लेकिन उसमें भी आपकी सरकार नाकाम रही और बिना पास के अभी भी लोगों की आवाजाही लगी हुई है। अगर यही हरकत केंद्र सरकार की ओर से की जाती तब वो kejriwal ही होते जो सबसे पहले मोदी के खिलाफ आवाज उठाते, पी एम को जिम्मेदार ठहराने में कोई कसर नहीं छोड़ते। अब है कोई जवाब आपके पास जनता को देने के लिए?
ऐसे ही ना जाने कितने लोग हैं जिनको दिल्ली सरकार की लापरवाही की वजह से अपनी जान गंवानी पड़ रही है। चुनाव के समय Kejriwal ने बड़े बड़े वादे करके जनता को लुभाने की कोशिश की और झूठ और फरेब के आधार पर चुनाव जीतकर अपनी सरकार बना ली। आम आदमी पार्टी पर आए दिन सवाल उठाए ही जा रहे हैं। कभी शाहीन बाग के प्रदर्शन में आपके विधायक का हाथ होता है तो कभी दिल्ली दंगों में आपके पार्षद का, और फिर दिखावे के तौर पर Kejriwal उन्हें या तो पार्टी से बाहर निकाल देते हैं या फिर उनकी ही पार्टी के लोग ऐसे क्रिमिनल्स के बचाव में उतर आते हैं। जिस पार्टी का आधार ही झूठ और फरेब है, वो राजधानी की सरकार क्या चला रही है। लेकिन अब दिल्ली सरकार की इस हरकत के बाद arvind kejriwal का असली चेहरा सबके सामने आ गया है। खबरों की खबर में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बने रहिए Capital Tv के साथ।